हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का फिजिक्स चैप्टर ट्वेल्व Electricity का आज हम लोग न्यूमेरिकल देखेंगे। न्यूमेरिकल नंबर आज हम लोग फोर देखेंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन हम लोग का क्या कह रहा है। The potential difference between the terminals of an electric heaters is 60 volt when it draw draws a current of 4 ampere from the source. What current will the heaters draw if the potential difference is increased to 120 volt? तो यहाँ पे समझते हैं, ठीक है। हम लोग का क्या एक सर्किट सबसे पहले बनाते हैं। ये हम लोग का क्या हो जाएगा, बैटरी हो जाएगा, ठीक है। ये प्लस हो जाएगा और ये यहाँ से माइनस हो जाएगा, ठीक है। एम्पियर क्या हो जाएगा, एम्पियर का जो बैटरी का प्लस हो किससे कनेक्ट हो, किससे कनेक्ट होगा, एम्पियर के प्लस से, ठीक है। और एम्पियर का जो माइनस हो किससे कनेक्ट होगा, बैटरी के माइनस से, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग का ये क्या है, तो हम लोग का फर्स्ट में क्या कह रहा है, heater है। Heater को क्या होगा, कोई Resistor होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग कर देते हैं, यहाँ से हम लोग एक स्विच बना लेते हैं। ये हम लोग का स्विच हो गया, ये हम लोग का सर्किट कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे क्या कर रहा है, कितने वोल्ट का सबसे पहले बोल रहा है, पोटेंशियल कितना है हम लोग का, 60 वोल्ट का, 60 वोल्ट का हम लोग का बैटरी लगा हुआ है। अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, the potential difference between the terminal of electric heater is 60 volt when it draws current 4A from the source, मतलब कि 4 एम्पियर, ठीक है। 4A मतलब 4 एम्पियर, ठीक है। इसमें जब जब इसमें 60 वोल्ट का बैटरी लगा हुआ है, ठीक है, तो इसमें करंट कितना फ्लो हो रहा है, 4 एम्पियर का, ठीक है, 4 एम्पियर का। तो हम लोग को क्या फाइंड करना है, Resistor सबसे पहले सॉरी Resistance फाइंड करना पड़ेगा। तो हम लोग जो जो दिया उसको लिख लेते हैं। हम लोग को सॉल्यूशन में क्या दिया है, इसमें दो क्वेश्चन बन रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग फर्स्ट वाले को सॉल्व कर रहे हैं। फर्स्ट में हम लोग को कितना दिया, देखिए यहाँ पे अभी भी कितना दिया, 60 वोल्ट, और हम लोग का करंट कितना दिया है, 4 एम्पियर। तो हम लोग को आर फाइंड करना है। फॉर्मूला हम लोग जानते हैं V equal to I R. अब चलिए V देखिए, V किसका वैल्यू निकालना है, आर का, तो आई को इक्वल टू इधर भेज देंगे, इधर मल्टीप्लाई में आए, इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। अब देखिए V equal to कितना दिया हम लोग का, 60 वोल्ट, 60 हो जाएगा। आई कितना दिया, 4 इक्वल टू आर, कैंसिल हो जाएगा। 4 वन जा फोर, फोर वन जा फोर, यहाँ टू गया, फोर फाइव जा, हम लोग कितना हो जाएगा, 20, कितना हो जाएगा, 15 ओम हो जाएगा, 15 ओम हो जाएगा। Resistance कितना आ गया, 15 ओम आ गया। अब इसको क्या कर रहा है, फिर हम लोग ने क्या किया, अब हम लोग को जो जो हम लोग का जो potential difference था शुरू कितना था हम लोग का, 60 वोल्ट का। अब उसको क्या किया हम लोग ने, इंक्रीज कर दिया, बढ़ा दिया, कितना, 120 वोल्ट का। इसको बढ़ा के कितना कर दिया हम लोग ने, इसको बढ़ा के कितना कर दिया हम लोग ने, 120 वोल्ट का कर दिया। पहले 60 था, अब किस, पहले 60 वोल्ट का था, अब कितना कर दिया, 120 वोल्ट का कर दिया। तब इसमें करंट कितना फ्लो होगा हम लोग से ये पूछ रहा है। तो देखिए हम लोग का यहाँ पे फिर से देखिए एक तो आ गया, आप सेकंड में फिर से देखिए हम लोग का आ, कितना हो जाएगा, देखिए हम लोग का Resistance तो इतना ही रहेगा क्योंकि Resistance तो चेंज नहीं हो रहा है, Current क्योंकि ये पूरा सर्किट था ना, हम लोग का सर्किट था, इसमें क्या केवल क्या करें हम लोग इसको चेंज करें, किसको, Potential Difference को चेंज करें। इससे पहले हम लोग का Resistance हम लोग ने कितना निकाला, अभी हम लोग 15 ओम निकाला, तो हम लोग का Resistance कितना होगा, 15 ओम ही रहेगा, ये चेंज नहीं होगा। अब चलिए देखते हैं कि अब चलिए हम यहाँ पे हम लोग देखते हैं सेकंड नंबर में क्या हो जाएगा हम लोग का। अभी हम लोग का Potential Difference कितना हो जाएगा, 120 वोल्ट का हो जाएगा, और हम लोग का Resistance कितना हो जाएगा, 15 ओम, ओम हो जाएगा, 15 ओम। हम लोग को फाइंड क्या करना है, Current फाइंड करना है, तो हम लोग फिर से फॉर्मूला लगा देंगे, V equal to I R, V बराबर क्या हो जाएगा, सॉरी I बराबर क्या हो जाएगा, V by R. आई को ही छोड़ दिए, आर को इक्वल टू इधर भेज देंगे, मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। चलिए अब आगे सॉल्व कर देते हैं। देखिए मैं यहीं पे सॉल्व कर दे रहा हूँ, आई इक्वल टू, इसको थोड़ा अरेंज करके लिख दिया मैंने। अब देखिए V कितना दिया है 120, आर कितना दिया है 15, दोनों कैंसिल हो जाएगा, फिफ्टीन थ्री सॉरी फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन और फाइव फोर जा ट्वेंटी, थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। Current हम लोग का कितना आ गया, 8 एम्पियर आ गया, ठीक है। तो हम लोग का यहाँ पे ध्यान से देखिए, जब हम लोग का Potential Difference 60 था तब हम लोग का Current कितना था, 4 एम्पियर। तो इस, और जब हम लोग ने वोल्ट, हम लोग का Potential Difference 120 हो गया तो Current कितना हो गया, 8 एम्पियर, ठीक है। इससे एक क्वेश्चन बन सकता है अगर कोई पूछे एग्जाम में कि जब हम लोग Potential Difference को डबल कर देंगे, ठीक है, क्योंकि 60 का डबल कितना है 120, ठीक है, तो अगर पूछा जाए अगर हम लोग Potential Difference को क्या कर दे, डबल कर दे, तो हम लोग का Current क्या होगा, डिक्रीज होगा, इंक्रीज होगा, डबल होगा, या और भी कुछ ऑप्शन दे सकता है। तो आप क्या लिखना है, डबल, क्योंकि देखिए जब 60 था तो Current कितना था, 4 एम्पियर, और जब हम लोग का 120 हुआ तो हम लोग का Current कितना हो गया, 8 एम्पियर का हो गया, ठीक है। या तो Current को कर सकता है। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.